जी, ए एन आई के साथ बात करने के लिए धन्यवाद. नमस्कार.
नमस्कार।
नमस्कार.
और आपको नवरात्रि की बहुत बहुत शुभकामनाएं. और कुछ ही दिनों में देश रामनवमी का पर्व मनाएगा. रामनवमी की बहुत बहुत शुभकामनाएं।
आपको भी. आ, मेरा पहला सवाल आ, होगा ये कि आ, आपने कई भाषणों में कहा है कि दो हज़ार चौबीस आपका लक्ष्य नहीं है, दो हज़ार सैंतालीस है. तो दो हज़ार सैंतालीस तक आ, क्या कुछ होने वाला है और क्या ये चुनाव महज एक फॉर्मेलिटी है?
मैं समझता हूं कि ट्वेंटी फोर्टी सेवन को और ट्वेंटी ट्वेंटी फोर दोनों को मिक्सअप नहीं करना चाहिए, दो अलग चीज़ें हैं. जब देश आज़ादी के पचहत्तर साल अमृत महोत्सव मना रहा था, उसी समय मैंने ये विषय सबके सामने रखना शुरू किया था, आज से एक दो साल पहले. और मैं ये कहता था कि ट्वेंटी फोर्टी सेवन देश की आज़ादी के सौ साल होंगे. स्वाभाविक रूप से ऐसे जो माइलस्टोन होते हैं वो एक प्रकार से नया उत्साह भरते हैं, नए संकल्प के लिए व्यक्ति को तैयार करते हैं. और उस अर्थ में मेरा मत था कि एक मौका है, पचहत्तर साल पर हम खड़े हैं, सौ साल पहुंचने वाले हैं, इस पच्चीस साल का सर्वाधिक उपयोग कैसे करें.
हम्म।
हर इंस्टीट्यूशन, हर कोई अपना एक लक्ष्य बनाए कि मैं अपना गांव का प्रधान हूं, ट्वेंटी फोर्टी सेवन तक मेरे गांव में इतना तो मैं करूंगा. आर बी आई को मैं कार्यक्रम में अभी गया, नब्बे साल का उनका था, तो मैंने कहा कि दस साल बहुत महत्वपूर्ण है, आपके सौ साल होंगे, इस पर अभी से सोचिए.
हाँ, हाँ।
तो मेरे मन में ट्वेंटी फोर्टी सेवन ये भारत की आज़ादी के सौ साल और देश में एक प्रेरणा जगनी चाहिए. और आज़ादी के सौ साल अपने आप एक बहुत इंस्पिरेशन है, किसी व्यक्ति की जरूरत नहीं है.
हम्म।
तो एक पार्ट तो वो है. दूसरा है twenty twenty four.
हम्म।
Twenty twenty four ये चुनाव का हमारा जो क्रम है पाँच साल का, उसके हिसाब से वो आया हुआ क्रम है. और मैं मानता हूं कि चुनाव ऑल टुगेदर डिफरेंट थिंग है. एक तरफ इस चुनाव में आप देखते हैं लोकतंत्र में चुनाव को हमने लाइट नहीं लेना चाहिए. ये एक बहुत बड़ा महापर्व है और इसलिए मेरा तो मत है कि उत्सव उत्सव के रूप में मनाना चाहिए.
हम्म।
उससे जैसे स्पोर्ट्स, उसका जब फेस्टिवल होता है, स्पोर्ट्स के इवेंट होते हैं, वो स्पोर्ट्समैन स्पिरिट को पैदा करते हैं.
प्रतिस्पर्धा भी, हम्म
जब खेल का मैदान होता है तो देखने वाले, खेलने वाले, स्पोर्ट्समैन स्पिरिट का एक एनवायरनमेंट क्रिएट होता है जो हमारे संस्कार बन जाते हैं.
हम्म
चुनाव का ये माहौल अगर हम उत्सव में पलट दें, लोकोत्सव बना दें, तो हमारी रगों में डेमोक्रेसी आने वाली पीढ़ियों के रगों में वो संस्कार बन जाती है.
हम्म
और लोकतंत्र के लिए बहुत आवश्यक है कि लोकतंत्र ये सिर्फ संविधान की सीमाओं में नहीं बंधना चाहिए, हमारी रगों में होना चाहिए, हमारे संस्कार में होना चाहिए.
हम्म
और उस अर्थ में मैं ट्वेंटी ट्वेंटी फोर को देखता हूं. ये बात सही है कि हमारा पच्चीस साल का विजन और उसमें मैंने बहुत काम किया है, और ये आज कर रहा हूं ऐसा नहीं है. शायद मैं जब गुजरात में था तब भी इन दिशा में सोचता था.
हम्म
अब देखिए दो हज़ार चौबीस का चुनाव तो देश के सामने एक अवसर है कि एक कांग्रेस सरकार का मॉडल और एक बीजेपी सरकार का मॉडल, उनका पांच छह दशक का काम, मैं उनके लिए बहुत खुला मैदान छोड़ता हूं, पांच छह दशक का काम और मेरा सिर्फ दस साल का काम. कंपैरिजन कीजिए, किसी भी क्षेत्र में कंपैरिजन कीजिए, अगर कुछ कमियां होगी तो भी हमारी एफर्ट्स में कमी नहीं रही होगी.
हम्म
दूसरा, मुझे दस साल में दो साल तो कोविड की लड़ाई में जाना पड़ा और आफ्टर इफेक्ट भी बहुत था, फिर भी आज हम कंपैरेटिवली देश को स्पीड कहो, स्केल कहो, सर्वांगीण विकास की बात करें तो वो कहें, सर्वसमावेशक विकास की बात कहें तो वो देखें, हर पैरामीटर पे आपको कांग्रेस के मॉडल से एक ऐसा मॉडल नजर आ रहा है कि हाँ, इस रास्ते पर हम चलेंगे इतनी गति से, और गति और बढ़ानी है मुझे, अगले टर्म में गति भी बढ़ानी है और स्केल भी बढ़ाना है, तो वो तो मेरा लक्ष्य है ही है.
कोविड,
दूसरा, आप देखेंगे कि जब देश चलाने की देशवासी जिम्मेवारी देते हैं तो आपका सिंगल माइंडेड फोकस होना चाहिए, देश,
हम्म
देश के लोग. दुर्भाग्य से पहले की राजनीतिक कल्चर ने परिवार को कैसे मजबूत बनाना, परिवार की जड़ों को कोई उखाड़ न दे, उसी में शक्ति लगाते रहे, जबकि मैं देश मजबूत इसी एक लक्ष्य को लेकर के काम कर रहा हूं. मेरी सरकार पूरी उस लक्ष्य को लेकर काम कर रही है. और जब देश मजबूत होता है तो हर कोई उसका बेनिफिशियरी संतोष अनुभव करता है कि हाँ यार कुछ तो हो रहा है, मेहनत तो कर रहा है, ईमानदारी से कर रहा है, इन चीज़ों का इम्पैक्ट होता है. तो ट्वेंटी ट्वेंटी फोर ये चुनाव है और चुनाव का मैदान है, तो हम एक अपने ट्रैक रिकॉर्ड को लेकर के गए हैं और वे अपने ट्रैक रिकॉर्ड को लेकर के आए हैं.
अब प्रधानमंत्री जी, आपने दो चीज़ों का जिक्र किया जिसके बारे में मैं पूछना चाहूँगी. एक तो वो जब आर बी आई में जब आपने कहा ट्वेंटी फोर्टीन विजन वगैरह की बात कर रहे थे, तो जब आप कहते हैं कि ट्रेलर है, आपके स्पीचेस में कहते हैं अभी तो ट्रेलर है, मैं बहुत कुछ करने वाला हूँ, तो एक एक कस्बा होता है जो थोड़ा नर्वस हो जाता है कि करने क्या वाले हैं modi जी. एक वो नर्वस होते हैं, जो दूसरी जिन जिनका विश्वास आप पर पूर्ण तरह है वो सोचते हैं कि हाँ अभी और काम बाकी है और modi जी उसे अंजाम देने वाले हैं. तो दोनों के लिए आप अगर हमें बताएं कि विजन क्या है कि दो हज़ार ट्वेंटी फोर्टी सेवन तक किस तरह ये विजन सक्सेसफुल होगा, क्या आपका गेम प्लान है?
जब मैं ये कहता हूं कि मेरे मन में बहुत बड़े बड़े प्लान है और उसके लिए बहुत बड़े बड़े फैसले हैं, किसी को डरने की ज़रूरत नहीं है. मेरे निर्णय किसी को डराने के लिए नहीं है, किसी को दबाने के लिए भी नहीं है. मेरे निर्णय देश के सर्वांगीण विकास के लिए है,
हम्म
जन कल्याण के लिए है. देश के युवाओं के एस्पिरेशंस को मैं देर करना नहीं चाहता हूं, मैं समय बिगाड़ना नहीं चाहता हूं, उस अर्थ में मैं कह रहा हूं. दूसरी बात है, ज्यादातर सरकारों का स्वभाव होता है वो ये मिजाज में रहते हैं हमने तो सब कुछ कर लिया, हम तो सब कुछ करते हैं. मैं नहीं मानता हूं मैंने सब कुछ कर लिया है. मैंने ज्यादा से ज्यादा करने का प्रयास किया है, सही दिशा में जाने का प्रयास किया है, फिर भी बहुत कुछ है जो मुझे अभी भी करना है, क्योंकि मैं देखता हूं मेरे देश की कितनी आवश्यकताएं हैं. हर परिवार का सपना, वो सपना कैसे पूरा हो, ये मेरे दिल में पड़ा हुआ है.
हम्म
और इसलिए मैं कहता हूं जो हुआ है वो ट्रेलर है, आपको अच्छा लगा है, लेकिन मैं बहुत अधिक करना चाहता हूं, उस अर्थ में मैं उस बात को कहता हूं. दूसरी बात है कि ट्वेंटी फोर्टी सेवन का जो विजन का सवाल है, एक तो मैं लंबे समय तक मुख्यमंत्री रह करके आया हूँ और मैं अनुभव करता था कि बार बार चुनाव, आचार संहिता, किसी भी राज्य में चुनाव हो तो मेरे राज्य से तीस चालीस सीनियर अच्छे अफसर ऑब्जर्वर के नाते जाते थे, तो चालीस पचास दिन तक वो बाहर रहते थे.
हम्म इलेक्शन ड्यूटी।
तो मुझे चिंता रहती थी कि मैं सरकार कैसे चलाऊं, क्योंकि देश में ऐसे चुनाव होते ही रहते और मेरे ऑब्जर्वर जाते रहते।
हम्म
तो मैं तो तो फिर मैंने सोचा कि मैं ये इसको वैकेशन नहीं मानता हूँ. मैं चुनाव होगा तो उस पीरियड को वैकेशन के रूप में नहीं लूँगा. मैं अफसरों को पहले से काम देता हूँ, भाई अगली सरकार के लिए ये काम करो. तो मैं उस समय भी सौ दिन का प्लान करता था.
हाँ, उसी में पूछना था मुझे।
हाँ,
अभी तो चुनाव हो ही रहे हैं, अभी रिजल्ट्स भी नहीं आए और आप सौ दिन का प्लान बना रहे हैं।
मैं चुनाव में जाने से पहले शुरू किया और दरअसल मैंने कैसे किया कि मैं पिछले दो साल से ट्वेंटी फोर्टी सेवन को ध्यान में रख के काम करता था और उसके लिए मैंने देश भर में लोगों के ओपिनियन मांगे, सुझाव मांगे.
हाँ।
शायद पंद्रह लाख से अधिक लोगों के मैंने सुझाव दिए हैं कि वो आने वाले पच्चीस साल में हिंदुस्तान को कैसे देखना चाहते हैं.
हम्म
और मैंने सभी यूनिवर्सिटीज़ को कांटेक्ट किया, मैंने अलग अलग एन जी ओ को कांटेक्ट किया, संगठनों को, और पंद्रह बीस लाख लोग उन्होंने इनपुट दिया. फिर मैंने ए आई की मदद लेकर के उसको सब्जेक्ट वाइज बनाया, उसका काफ़ी मैंने टेक्नोलॉजी का उपयोग, हाँ, टेक्नोलॉजी का भरपूर उपयोग किया.
आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, टेक्नोलॉजी का, ओके,
मैंने हर विभाग में अफसरों की एक डेडिकेटेड टीम बनाई कि भाई इस पर काम कीजिए, कैसे हो सकता है
अगले टर्म के लिए
पच्चीस साल के लिए.
अच्छा,
और फिर मैंने खुद ने उनके साथ बैठा, प्रेजेंटेशन लिए दो दो ढाई ढाई घंटे, और मेरा विजन के अनुरूप क्या चीजें हैं, कौन सी चीजें डुएबल हैं, कौन सी चीजें डुएबल नहीं है, उसको मैं अंदाज, मैं ऐसा है कि आचार संहिता चल रही है, मैं अभी अगर इन चीज़ों को बताऊंगा तो शायद कोई उसको गलत अर्थ में ले लेगा, तो मैं उसमें फंसना नहीं चाहता हूँ.
थोड़ा सा ट्रेलर बता सकते हैं? अच्छा। अच्छा। हम्म जी।
लेकिन इसमें कुछ छुपा हुआ नहीं है, मिल मिल ही जाएगा.
हम्म
दूसरा, मैंने कहा कि मैं चाहता हूं कि ये जो मैं डॉक्यूमेंट बना रहा हूं, जो मेरा विजन है, लेकिन वो विजन modi की बपौती नहीं है, वो पंद्रह बीस लाख लोगों के विचारों को उसमें समाहित किया.
हम्म जी।
एक प्रकार से इसकी ओनरशिप देश की है. पंद्रह बीस लाख लोग इनपुट देते हैं, मतलब पूरा देश दे रहा है.
जी।
मैंने क्या किया है कि मैंने उसको अभी डॉक्यूमेंट के रूप में तैयार करवा रहा हूं.
हम्म
जैसे ही चुनाव प्रक्रिया पूरी हो जाएगी तुरंत वो स्टेट को भेज दिया जाएगा.
ओके।
मैं चाहूंगा कि स्टेट उस पर काम करे.
स्टेट को क्या लगता है, क्या हो सकता है, क्या नहीं हो सकता।
और वो सिर्फ बीजेपी स्टेट्स नहीं है, सभी पूरा।
नहीं नहीं, पूरा देश, ये देश का है, ये भाजपा का नहीं है जी, ये काम देश का है.
ओके जी।
फिर मैं नीति आयोग की मीटिंग बुलाऊंगा, उसमें इस पर व्यापक चर्चा करूंगा मुख्यमंत्रियों के साथ, और फिर उसमें से एक फाइनल चीज बनेगी. दूसरी तरफ मैंने अफसरों को कहा है कि अभी जो हमारे सामने चित्र बना है, जो कुछ भी इनपुट आए उसके आधार पर मैंने अपने इनपुट दिए, उसमें से मुझे तीन हिस्सों में काम करना है. एक, बीजेपी का जो मैनिफेस्टो आएगा
हम्म
उसमें से करणीय काम तुरंत कैसे ले सकते हैं. दूसरा, ये जो पच्चीस साल का हमारा जो एक खाका बना है, जो मेरा अपना विजन है, अभी तो मैं चाहूँगा कि मुझे और भी उसमें क्रिटिकल इनपुट चाहिए मुझे.
हम्म
मैं ऐसा नहीं मानता हूँ कि सब कुछ मुझे ही समझ है और मुझे ही दिखता है.
जी। हम्म
कोशिश मैंने भारी की, मैंने काफ़ी समय लगाया इसमें. उसको मैं तीन हिस्सों में बांटा. एक पच्चीस साल,
हम्म
उसके लाइट में मेरे नेक्स्ट फाइव ईयर, और उसके लाइट में मेरे फर्स्ट हंड्रेड डेज.
अच्छा,
तो इस प्रकार से मैंने पूरा डिजाइन बना के अफसरों को काम पे लगा दिया है, क्योंकि मैं एक मिनट भी गंवाना नहीं चाहता हूं जी.
टाइम टेबल बना लिया। हम्म
अब आपको याद होगा ट्वेंटी नाइनटीन में, बहुत कम लोगों को ध्यान रहता है, उस समय भी मैंने सौ दिन का काम दे करके चुनाव के मैदान में गया था, और जब मैं वापस आया Article तीन सौ सत्तर सौ दिन में मैंने कर दिया. तीन तलाक से मेरी बहनों को मुक्ति दिला दी, पहले सौ दिन में किया. U A P A bill security को लेकर के हमने सौ दिन में कर दिया. बैंकों का मर्जर बहुत बड़ा काम था, हमने सौ दिन में किया. इतना ही नहीं, पशु का टीकाकरण, ये कोविड के टीकाकरण की इतनी चल रहा है ना, मैं देश में पहली बार करीब पंद्रह हजार करोड़ रुपया लगा करके पशुओं के टीकाकरण का बड़ा अभियान चला रहा हूं, और मैंने उन्नीस में पहले सौ दिन में किया था.
हम्म
तो मैं सौ दिन का क्या काम करना वो हेफाजत नहीं करता, मैं बिल्कुल प्लानिंग करके उसको आधार पर आगे चलाता हूँ.
modi जी, आपने एक टर्म कॉइन किया है जो बहुत ही लोकप्रिय हो गया है, modi की गारंटी। अब चुनाव के वक्त आ, कई लोग कह रहे हैं कि क्या उम्मीदवार जो है वो not important है, वोट तो सिर्फ modi जी को जा रहा है क्योंकि modi जी की गारंटी है। तो इलेक्शन के दौरान ये सब टर्मिनोलॉजी इंपॉर्टेंट होता है ना?
पहली बात है, उम्मीदवार ही नहीं, चुनाव में हर मतदाता इंपॉर्टेंट होता है. चुनाव में बूथ लेवल का कार्यकर्ता भी इंपॉर्टेंट होता है, कैंडिडेट भी उतना ही महत्वपूर्ण होता है. और इसलिए ये कह देना कि और किसी का महत्व नहीं होता है, ये ये वरना इतना बड़ा चुनाव हो ही नहीं सकता है जी. तो बहुत महत्व होता है. जहां तक गारंटी का सवाल है, आज हमारे यहाँ दुर्भाग्य से शब्दों के प्रति जो कमिटमेंट होना चाहिए वो एक प्रकार से लग रहा है कि ये तो चलते का नाम गाड़ी, कुछ भी बोल दो, कहीं पर भी बोल दो, कोई जिम्मेवारी नहीं. अब आप देखा होगा इन दिनों एक नेताजी के पुराने ढेर सारे वीडियो बाजार में घूम रहे हैं और उनके एक विचार से दूसरा विचार कितना कॉन्ट्राडिक्टरी है. अब लोग एक साथ देखते हैं, अरे ये आदमी इतना हमें मूर्ख बनाता था, हमारी आंख में धूल झोंकता. अभी मैंने एक नेता का भाषण सुना, उन्होंने कहा एक झटके में मैं गरीबी हटा दूंगा. अब जिनको पांच पांच छह छह दशक देश का राज करने को मिला, वो जब आज कहेंगे कि मैं एक झटके में गरीबी हटा दूंगा, तो देश सोचता है ये क्या बोल रहे हैं. तो मुझे लगता है पॉलिटिकल लीडरशिप की क्वेश्चनेबल होती जा रही है. ऐसे में प्राण जाए और वचन न जाए, ये महान परंपरा से हम निकले हुए लोग हैं. मैं मानता हूं कि नेताओं ने ओनरशिप लेनी चाहिए,
हम्म।
जिम्मेवारी लेनी चाहिए. ये मैं जो बोल रहा हूं मतलब मेरी जिम्मेवारी है, ये कोई करेगा ऐसा करेगा ऐसे नहीं चलता है. और उसमें से मैंने बल दिया है गारंटी का. मैं कमिटमेंट भी करता हूं और उसका मैं ओनरशिप ले रहा हूं. और जब ओनरशिप लेते हैं ना तो देश को भरोसा होता है.
हम्म।
आज आप देखिए कि हम जो बात कहते हैं उस पर लोगों का भरोसा है. तीन सौ सत्तर हटाऊंगा, भले हमें पार्टी का जन्म हुआ तब से हम कह रहे थे, हमारे श्याम प्रसाद मुखर्जी ने बलिदान दिया था, लेकिन हम उस पर पक्के मन से लगे हुए थे. जब मेरा मौका आया मैंने पूरी हिम्मत दिखाई, तीन सौ सत्तर गई और आज जम्मू कश्मीर का भाग्य बदल गया.
हम्म।
तीन तलाक कितने ही चीजों से गुजरा, पॉलिटिकल लीडरशिप डर गई, लोगों को रहा भी इनके पर क्या भरोसा करें, ये तो एक बार एक बोलते दूसरे बार। लोगों का भरोसा तब बनता है कहेगा यार ये खुद खड़े रहेंगे, ये खड़े रहेंगे, और जाना भी है तो जिम्मेवारी लेकर के जाएंगे कि भाई ये था, मैं सोचा था, नहीं कर पा रहा हूं, मैं जा रहा हूं वापिस.
हम्म।
लेकिन भरोसा बहुत बड़ी ताकत होती है और भारत जैसे देश में ये भरोसा को मैं अपनी जिम्मेवारी मानता हूं और इसलिए मैं बार बार गारंटी ये कहता हूं।
modi जी, आप भरोसे की बात करते हैं, जब भी हमारे हमारे कैमरा टीम्स जहाँ भी जाते हैं वो सब यही कहते हैं कि जो मतदाता हो या कैंडिडेट हो वो सब यही आ, बात करते हैं, modi पर भरोसा. तो have we come to this situation जहाँ पे पहले होते थे, होता बोला जाता था कि Indira is India, India is Indira, और अब है Modi is Bharat, Bharat is Modi. क्या उस लेवल पर पहुंच गए हैं?
ऐसा है कि देश ये कहता है और जो मैं खुद भी फील करता हूं कि ये मां भारती का बेटा है, ये मां भारती का संतान है. उससे ज़्यादा न लोग मुझे मेरे लिए सोचते हैं न ही मेरे लिए बोलते हैं. भारत माँ का संतान है, माँ की सेवा कर रहा है, तो इतना ही बहुत है.
Uh, मैं राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा की बात करती हूँ. इसको एक राजनीतिक रंग नहीं चढ़ना चाहिए था, लेकिन हो गया है. और जब इलेक्शंस आ गए हैं तो फिर uh, चाहे ऑपोजिशन हो या बीजेपी हो, एक दूसरे पर आरोप लगाते हैं, तुम पापी तुम पापी. कांग्रेस कहती है कि इसका राजनीतिकरण बीजेपी ने किया इसलिए वो पापी है. बीजेपी कहती है कि न्योता देने के बावजूद आप प्राण प्रतिष्ठा में आए नहीं इसलिए आप पापी हैं. तो इसे आप कैसे देखते हैं?
पहली बात है कि इसका राजनीतिकरण किसने किया और इसको आज की घटनाओं से मत, जब हमारा जन्म भी नहीं हुआ था, हमारी पार्टी पैदा भी नहीं हुई थी, उस समय अदालत में ये मामला निपटाया जा सकता था, समस्या का समाधान हो सकता था. भारत विभाजन हुआ तो विभाजन के समय ये तय तय कर सकते हैं, चलो भाई इतनी इतनी चीजें ऐसा कर लो, वो नहीं किया गया. क्यों? कि एक ऐसा हथियार हाथ में है जो हथियार वोट बैंक पॉलिटिक्स के लिए मजबूती का एक दांव है, इसलिए उसको पकड़ के रखा गया और बार बार उसको भड़काया गया. अब जब ये अदालत के अंदर मामला चल रहा था, अदालत में अभी जजमेंट ना आए वहां तक कोशिश की गई. न्यायिक प्रक्रिया से होना चाहिए तो हमारा संविधान हमें कहता है और सरकार की तो जिम्मेवारी है, लेकिन उसमें भी अड़ंगे डालना, ये क्यों? क्योंकि उनके लिए ये राजनीतिक हथियार था, ऐसे लोगों के लिए. और देखिए राम मंदिर का ऐसे लोग हैं, राम मंदिर राम मंदिर कर रहे हैं, तुम्हें मार देंगे, ऐसा करके वोट बैंक बनाने का एक तरीका था. अब हुआ क्या, राम मंदिर बन गया तो उनके हाथ से वो मुद्दा ही चला गया. अब वो किसी को डरा नहीं पा रहे हैं राम मंदिर आ जाएगा, आ गया, कुछ नहीं हुआ, आग नहीं लगी कोई.
दूसरा, इनकी प्रकृति. आप सोमनाथ मंदिर से लेकर के अब तक की घटनाएं देखिए, वे भारत की मूलभूत आस्थाएं, भारत का मूलभूत जो पिंड है उसके प्रति नेगेटिविटी लेकर के ही देश में वो अपनी बात है. अब सोमनाथ मंदिर को क्या प्रॉब्लम था? सरदार पटेल थे, डॉक्टर राजेंद्र बाबू को जाना था, वहां तो न जनसंघ था, न भाजपा था, न आर एस एस थी, न कोई लड़ाई थी, लेकिन उन्होंने मना कर दिया जाने से।
हम्म। वो जो नेहरू जी की जो चिट्ठी थी, हाँ।
जो भी है।
हम्म।
अब ये ये और ये वो वो परंपरा आज भी चल रही है कि प्राण प्रतिष्ठा का निमंत्रण मिले और आप उसको ठुकरा दें। सचमुच में तो आपको गर्व होना चाहिए कि ये राम मंदिर निर्माण करने वाले जो भी लोग हैं, जिन्होंने संघर्ष भी किया है, वे आपके सारे पाप भूल करके, सारे आपके गुनाह भूल करके घर में आकर के आपको इनवाइट कर रहे हैं और नए से व्यवहार शुरू करना चाहते हैं। आप उसको भी उस पुराने मिजाज से ठुकरा दे, तब लगता है कि आपके लिए वोट बैंक एक बहुत बड़ी आपकी मजबूरी है और उस वोट बैंक के चलते इस प्रकार की चीजें होती रहती है। और ये किसी को नीचा दिखाना, किसी का अपमान करना, ये अपना अधिकार मानते हैं। और मैं कभी कभी कहता हूँ, ये तो नामदार है, हम तो कामदार है। अब मैं नॉर्थ ईस्ट जाऊं, वहां के लोग कोई कपड़े पहना दे, मैं पहनता हूं, उसकी भी मजाक उड़ाना, यानी हर चीज की। मैं तमिलनाडु जाऊं, लुंगी पहनूं, तो उनको लगता है देखो ये ये कर रहा है, वो कर रहा है। मैं हैरान हूं जी, इतनी नफरत लोकतंत्र में नहीं होती है, नहीं होनी चाहिए। देखिए, हमारे लिए मैं मानता हूं ये न राजनीति का विषय हम लोगों के लिए है, न होना चाहिए और न कभी होगा।
हम्म।
हमारे लिए एक जबरदस्त आस्था का विषय है जी। और ये कोई प्रभु राम का संबंध कोई मेरे कारखाना में नहीं आया जी, हजारों साल से और दुनिया के अनेक देशों में है। जब ये राम मंदिर का निमंत्रण देने के लिए ट्रस्ट के लोग मुझे आए, उन्होंने ठुकरा दिया। मैं सोचने लगा, इतना बड़ा मुझे दायित्व दिया जा रहा है, मैं अपने आप को योग्य क्या कैसे करूं, अपने आप को योग्य कैसे बनाऊं। तो मैंने कुछ लोगों की एडवाइस ली, कुछ संतों की, कुछ जानकार लोगों की, मेरी स्पिरिचुअल लाइफ से जुड़े हुए कुछ लोगों को मैंने पूछा कि भाई मैं इसको एक प्रधानमंत्री के रूप में इस कार्यक्रम को नहीं लेता हूँ, एक राम भक्त के रूप में करना चाहता हूँ, मुझे क्या करना है। उसमें से मुझे सुझाव आया, तो सुझाव तो बहुत, लेकिन मैंने फिर कुछ अध्ययन भी किया और मैंने मनोमन तय किया कि मैं ग्यारह दिन का अनुष्ठान करूंगा।
हम्म।
और मैं जमीन पे सोता था, नारियल के पानी पर रहता था और तय किया मैं प्रभु राम जहाँ जहाँ गए थे उसमें जहाँ भी मैं जा सकता हूँ जाने का प्रयास करूँगा। और वहाँ मैं अपना, अब जब मैं श्रीरंगम मंदिर में गया दक्षिण भारत में, और कम रामायण का मैंने पाठ किया वहाँ, तब मुझे वहाँ के लोगों ने बताया साहब आठ सौ साल पहले जब कम रामायण की रचना हुई तो पहला पाठ इसी जगह पे हुआ और मैं देख रहा सबके आंख में आंसू थे।
दक्षिण भारत में, हाँ। हम्म
ये जो मैंने अनुभूति की है साउथ में खास करके,
हम्म
यहाँ बैठे हुए लोगों को अंदाज नहीं आएगा जी कि क्या भक्ति है, क्या आस्था है और कितनी पवित्रता है उसमें। मेरा कार्यक्रम नोन नहीं था, मेरा काम भी ऐसा व्यक्तिगत था, लेकिन जो जन सामर्थ्य एक प्रकार से मुझे उनके भाव में अनुभव कर रहा था, तो मेरे लिए शायद मेरी स्पिरिचुअल जर्नी की एक बहुत बड़ा महत्वपूर्ण ये ग्यारह दिन की घटना मैं देखता हूँ। मैं और राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा को मैंने बहुत गंभीर लिया था जी, मैंने एक इवेंट के रूप में नहीं लिया था जी, मेरे लिए वो इवेंट नहीं था जी।
हम्म वो एक स्पिरिचुअल मूवमेंट था आपके लिए।
मैं मानता मुझे दिखता था वो पाँच सौ साल का संघर्ष, मुझे दिखता था एक सौ चालीस करोड़ लोगों की श्रद्धा, सपने, और देश के गरीब गरीब लोगों ने पाई पाई देकर के मंदिर बनाया है जी।
हम्म हम्म
ये मंदिर तीन चीजें मैं देखता हूँ। एक, पाँच सौ साल का अविरत अखंड एक निष्ठ संघर्ष, लाखों लोगों का एक काम के लिए बलिदान। दूसरा, लंबी न्यायिक प्रक्रिया, इतने सालों की न्यायिक प्रक्रिया, और न्यायिक प्रक्रिया के हर तराजू से तुल करके निकला हुआ, कसौटी हुआ हुआ।
हम्म
दूसरा, टेक्नोलॉजी का उपयोग, ए एस आई के द्वारा उसकी खुदाई, सबूत, ये एक बहुत बड़ा। और चौथा, हिंदुस्तान के कोटि कोटि लोगों ने एक एक दो दो पाँच पाँच रुपया जो भी दे सकते हैं दे करके ये मंदिर बनाया है।
हम्म
ये मंदिर सरकारी खजाने से नहीं बना है। ये ये ऐसे पहलू हैं कि जो भारत के स्वाभिमान को, भारत के सामर्थ्य को, भारत के सपनों को, भारत के संकल्प को और भारत के आने वाली पीढ़ी को बहुत बड़ी प्रेरणा देने वाले हैं।
हम दक्षिण भारत की बात करते हैं तो पहले मैं दक्षिण भारत के कुछ मुद्दों के बारे में उठाऊंगी।
बीजेपी का एक ऐसा नेता तमिलनाडु में उभर के आया है जिसके लिए मीडिया अटेंशन काफ़ी कुछ आ रहा है, वो है अन्नामलाई जी. तो वो काफ़ी कॉन्फिडेंट है कि तमिलनाडु में बीजेपी को डबल डिजिट फिगर आएंगे. तो क्या ये उनका ओवर कॉन्फिडेंस है कि आप भी तमिलनाडु इतनी बारी जा चुके हैं?
पहली बात है कि तमिलनाडु जनसंघ के जमाने से और भारतीय जनता पार्टी, मैं कहता हूं पांच पांच पीढ़ी हमारी इस विचार के लिए वहां खप चुकी है. तो एक निरंतर काम चला है. जब कांग्रेस से लोग निराश हुए तो प्रादेशिक पक्षों की तरफ गए और लंबे अरसे तक प्रादेशिक पक्षों का जो कुछ भी कामकाज देखा है, अब लोग निराश हो गए. निराशा के इस माहौल में उन्होंने दिल्ली में भाजपा की सरकार का मॉडल देखा, हिंदुस्तान में अन्य राज्यों में भाजपा की सरकार का मॉडल देखा, देश भर में जो तमिल बंधु रहते हैं उन्होंने अपने घरों में जाके बताया भी हम जिस राज्य में रहते हैं वहां तो ये हो रहा है.
हम्म
तो लोग स्वाभाविक तमिल प्रजा कंपैरिजन करने लगी कि जो हवा खड़ा किया गया था ये तो अच्छा काम कर रहे हैं. अब जैसे मैंने तमिल काशी संगम किया तो तमिलनाडु में डीएमके पार्टी वाले लोग ये तो पानीपुरी वाले पानीपुरी वाले कर करके मजाक उड़ाते थे. लेकिन जब तमिलनाडु के लोग काशी संगम कार्यक्रम में आए और काशी का रूप रंग देखा, उन्होंने कहा ये हमने तो जो सुना था ऐसा नहीं है, ये तो बहुत डेवलप दिखता है, बड़ी प्रगति हो रही है, I T का नेटवर्क दिखता है. तो सोचने का तरीका बदलने लगा और उसके कारण डीएमके के प्रति जबरदस्त गुस्सा पैदा हुआ है. मैं कल्पना नहीं कर सकता इतना बड़ा गुस्सा पैदा हुआ है. वो गुस्सा पैदा डाइवर्ट हो रहा है बीजेपी की तरफ पॉजिटिव वे में.
हम्म
और अन्नामलाई एक बहुत ही अच्छे आर्टिकुलेट है, यंग है, बहुत ही अपनी आईपीएस कैडर में बहुत बड़ी प्रतिष्ठित नौकरी छोड़ करके आए हैं. दूसरा, लोग सोचते कि यार इतना बड़ा होनहार कैरियर छोड़ के आया आदमी तो डीएमके एआईडीएमके में चला जाता, उसकी तो जिंदगी बन जाती. तो वो वहां नहीं नहीं गया, वो बीजेपी में आया. तो लोग आप आप यार ये बीजेपी में गया है मतलब कुछ मेटल है, कुछ अच्छे इरादे वाला इंसान लगता है.
हम्म
तो स्वाभाविक रूप से उसके आकर्षण का केंद्र बना है. और मेरी पार्टी की विशेषता है, हम हर स्तर के हर छोटे मोटे कार्यकर्ता जिसमें क्षमता है उनको अवसर देते हैं. हमारा कोई परिवारवादी तो पार्टी है नहीं, परिवार से चलित पार्टी नहीं है, जिन पार्टियों में of the family, by the family and for the family होता है. और इसलिए हमारे यहाँ तो हर एक को अवसर मिलता है.
फैमिली बेस्ड पॉलिटिक्स अगर हम बात करें तो तमिलनाडु में डीएमके ने कहा है कि उन्होंने काफ़ी बयान दिए हैं सनातन के खिलाफ और वो तो काफ़ी अरसे से करते आए हैं, काफ़ी दशकों से उनका एंटी सनातन पोजीशन रहा है, लेकिन अब जो है वो लोग थोड़ा बहुत आक्रोश दिखने को मिल रहा है. तो आप क्या समझते हैं कि is it because of awareness कि लोग बीजेपी की तरफ मुड़ रहे हैं, या फिर आ, सनातन के खिलाफ जो उनके स्टेटमेंट्स है वो बाकी राज्यों में भी ये फैल रहा है अब?
मैं इस सवाल को जरा अलग तरीके से देखता हूं. सवाल हमें कांग्रेस को पूछना चाहिए. जो कांग्रेस जिसके साथ किसी जमाने में महात्मा गांधी का नाम जुड़ा हुआ था, जो कांग्रेस जहां इंदिरा गांधी जी गले में माला खुलेआम पहन करके घूमती थी,
रुद्राक्ष माला जो, हाँ, या
रुद्राक्ष माला पहन करके घूमती थी इंदिरा जी। सवाल कांग्रेस को पूछना चाहिए कि तुम्हारी क्या मजबूरी है कि सनातन के खिलाफ इतना जहर उगलने वाले लोगों के साथ तुम क्यों बैठे हो भाई? क्या तुम्हारी राजनीति अधूरी रह जाएगी क्या? ये कौन सी कांग्रेस की सोच विकृति आ रही है कांग्रेस में, ये चिंता का विषय है। डीएमके का तो जन्म शायद इस नफरत में पैदा हुआ होगा और धीरे धीरे वो नफरत का खेल भी उनका लोग स्वीकार करने नहीं लगे हैं और इसलिए वो नए नए तौर तरीके अपना करके बोल रहे हैं। प्रश्न उनका नहीं है, प्रश्न कांग्रेस जैसी पार्टी का है कि उसने अपना मूल कैरेक्टर गंवा दिया है क्या? जब संविधान सभा में जो लोग बैठे थे तो ज़्यादातर गांधीयन लोग थे, ज़्यादातर कांग्रेस की विचारधारा से जुड़े हुए लोग थे। और पहला संविधान बना, उसके हर पेज पर जो पेंटिंग है वो सनातन की ही परंपरा से जुड़े हुए हैं।
रामायण।
तो आपका संविधान बना, उस संविधान में सनातन का गौरव हिस्सा था और आज सनातन को इतनी भयंकर गालियां देने की हिम्मत हो और आप उनके साथ चुनाव की राजनीति करें, उनके साथ मंच साझा करें, मजबूरी कांग्रेस की ये देश के लिए चिंता का विषय है।
और जो तमिलनाडु के मुख्यमंत्री और कुछ और दक्षिण के मंत्रियां हैं, मंत्री हैं, मुख्यमंत्री हैं, वो कहते हैं कि जो दक्षिण है वो अलग इकाई है, उत्तर अलग इकाई है, दक्षिण भारत और उत्तर भारत, और बीजेपी जो है वो दक्षिण भारत में सेंध नहीं कर सकती. राहुल गांधी ने तो संसद में भी कहा था कि आप अगर पूर्व से देखें, बंगाल से देखें, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, तमिलनाडु, केरल तक जाएं, पूरे उस एरिया में बीजेपी सेंध नहीं कर पाएगी. दो अलग इकाई है क्या दक्षिण भारत और उत्तर भारत?
पहली बात है, भारत बहुरत्ना वसुंधरा है, भारत विविधताओं से भरा हुआ देश है। यहाँ रेगिस्तान भी है, यहाँ समुद्री तट भी है, यहाँ हिमालय भी है, और यहाँ सह्याद्री भी है, यहाँ गंगा के पट भी हैं और कावेरी के पट भी हैं। तो भारत को टुकड़ों में देखना ये भारत के प्रति नासमझी का परिणाम है।
अगर यही भाव होता, अगर आप हिंदुस्तान में देखें प्रभु राम के नाम से जुड़े हुए गांव कितने सबसे ज्यादा कहाँ है, तो तमिलनाडु में है. इतने सारे गांव के नाम हैं कि उसमें राम तो होगा ही होगा. अब इसको आप कैसे अलग कह सकते हैं? किसको गले उतारेंगे आप? लेकिन भारत की विविधता है. पंजाबी जैसा होगा वैसा नागालैंड का व्यक्ति नहीं होगा, गुजराती जैसा होगा वैसा कश्मीर का व्यक्ति नहीं होगा. तो विविधता ही तो हमारी शक्ति है. हमने विविधता को सेलिब्रेट करना चाहिए. हमें गुलदस्ता ऐसा है भारत का जिसमें हर एक का अपना फूल दिखाई दे, ये भाव होना चाहिए.
कांग्रेस कहती है कि बीजेपी और खासकर modi जी इस विविधता को अप्रिशिएट नहीं करते, एक रंग में ढालना चाहते हैं और अगर चार सौ सीट जो आप कह रहे हैं अगर वो आ जाता है तो संविधान रद्द हो जाएगा, एक ही भाषा, एक ही रहन सहन, एक ही तरीका होगा और वो है जो modi जी कहेंगे.
मैं समझ नहीं पाता हूं कि जो व्यक्ति यू एन में जाकर के पहली बार दुनिया की सबसे पुरातन भाषा तमिल भाषा का गुणगान करता हो, किस आधार पर उस व्यक्ति को आप ऐसे आरोप लगा रहे हो? मेरा तो मत है, और मैं जब कपड़े अलग अलग राज्य के पहनता हूं तो उनको ये परेशानी हो रही है. मुसीबत उनकी है कि वो एक सांचे में देश को ढालना चाहते हैं. हम तो विविधता की पूजा करते हैं, हम विविधता को सेलिब्रेट करते हैं. और मैं हमको के हर एक को कहता हूं, जैसे हमने कहा कि भाई डॉक्टर बनना, इंजीनियर बनना मातृभाषा में क्यों नहीं बन सकता है? जब मैं मातृभाषा में डॉक्टर इंजीनियर बनने की बात करता हूं, मतलब कि मैं मातृभाषा को सेलिब्रेट कर रहा हूं, उसका महात्म्य बढ़ा रहा हूं. मुझे ये अभी ये गेमिंग वाले सब बच्चों के साथ बैठा था, तो उनमें से किसी ने पूछा कि हमारे लिए कोई संदेश, तो ऐसे मैंने कहा एक काम करो, अब जब भी आप हस्ताक्षर कहीं करेंगे, सिग्नेचर करेंगे, अपनी मातृभाषा में सिग्नेचर करो, इतना तो गर्व करो.
हम्म
अब मैं तो विविधता को लाने की कोशिश कर रहा हूं, अब उनको आरोप लगाने हैं, क्या करेंगे?
हम्म कुछ मुख्यमंत्री हैं वो कहते हैं कि उन्हें सेंटर से सहयोग नहीं मिलता. दक्षिण के भी कुछ मुख्यमंत्री हैं, आप भी मुख्यमंत्री रह चुके हैं, अब प्रधानमंत्री हैं पिछले दस साल में. क्या कोऑपरेटिव फेडरलिज्म को लेकर आपके विचार बदल गए हैं जब आप मुख्यमंत्री थे और जब अभी आप प्रधानमंत्री हैं?
दरअसल
और क्या उन्हें नहीं मिलता सहयोग?
दुर्भाग्य हुआ है कि जो रीजनल एस्पिरेशंस होते हैं उसको सबसे ज़्यादा तवज्जो देनी चाहिए. ये मेरी पार्टी की फिलोसॉफी है. अगर आप रीजनल एस्पिरेशंस जो हैं उसको नकार करके विकसित भारत का सपना पूरा नहीं कर सकते. दूसरा, मैं गुजरात में लंबे समय तक मुख्यमंत्री रह के आया हूं और मेरा सौभाग्य है कि देश में मैं पहला प्रधानमंत्री ऐसा हूं कि जिसके पास राज्य के मुख्यमंत्री का इतना बड़ा अनुभव रहा है. तो एक मुख्यमंत्री के नाते केंद्र से क्या अपेक्षाएं होती हैं, केंद्र से क्या तकलीफें होती हैं, उसको मैंने भली भांति झेला है, समझा भी है. और इसलिए मैं कतई नहीं चाहूंगा कि मेरे देश का कोई राज्य उसका उमंग, उत्साह हो विकास का, उस पर कोई रुकावट पैदा हो. अगर रुकावट हटा सकता हूं और उसमें मैं उनकी मदद कर सकता हूं, वो भी मैं करने के लिए तैयार, क्योंकि मुझे देश बनाना है. दूसरा, मैं जब गुजरात था तब भी मेरा मंत्र था, यहां सरकार यू पी ए की थी, तब भी मेरा मंत्र था भारत के विकास के लिए गुजरात का विकास. मैं गुजरात का विकास करूंगा, क्यों? क्योंकि मुझे मेरा देश का विकास करना है. हमारे देश में वातावरण बनना चाहिए. और हमने एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट की कल्पना की. हर राज्य में हमने कहा कि ये राज्य के पैरामीटर के बराबर आए. भारत सरकार ने योजना बनाई, उसकी मदद की. सभी राज्य आज हमारे एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट में और एस्पिरेशनल ब्लॉक में मिलकर के हम काम कर रहे हैं और बहुत अच्छे परिणाम नजर आ रहे हैं. अब आप कोरोना देखिए, मैंने इतनी बार चीफ मिनिस्टर की मीटिंग की, शायद बीस पच्चीस बार, और हर चीज में सब मिलकर के निर्णय करते थे. तो हम साथ मिलकर के चले तो हम कोरोना के जंग को जीतने में सफल हुए. और मैं पब्लिकली कहता हूं कि कोरोना की लड़ाई में भारत की सफलता का कारण मैं सभी राज्यों का भी उतना ही योगदान है, मैं रिकॉग्नाइज करता हूं. और इसलिए और इसलिए मैंने हमेशा कहा है कि देश को आगे ले जाना है तो हमें कॉम्पिटिटिव कोऑपरेटिव फेडरलिज्म चाहिए. हमारे यहां स्पर्धा होनी चाहिए, तंदुरुस्त स्पर्धा होनी चाहिए विकास की, तब जाकर के। अब देखिए जी ट्वेंटी, मैं जी ट्वेंटी दिल्ली में कर सकता था, मैंने ऐसा नहीं किया. हिंदुस्तान के हर राज्य में जी ट्वेंटी समिट किया, क्योंकि हर राज्य में जी ट्वेंटी को सबसे ज्यादा अवसर मिले, लोगों को उस राज्य को देखने का अवसर मिले, राज्य को अपना एक्सपोजर के लिए ग्लोबल प्लेटफॉर्म मिल जाए. क्यों? क्योंकि मैं चाहता हूं मेरा देश का हर कोना मेरे लिए देश ही है.
modi ji, दो आ, सवाल जी ट्वेंटी को लेकर मैं पूछना चाहती थी आ, आपसे. एक तो वो जो क्लासिक शॉट था ना, वो प्रेसिडेंट बाइडेन और प्रिंस सलमान जो हैंडशेक वाला जो शॉट, उसके बारे में एक. दूसरा, वेस्टर्न मीडिया में बहुत से आर्टिकल्स आते थे उस वक्त कि कोई कंसेंसस होगा नहीं, डिक्लेरेशन होगा नहीं, पर हो गया डिक्लेरेशन. तो ये दो, इन दोनों चीज़ों की बैक स्टोरी बताइए. एक तो आपने वो हैंडशेक कैसे करवाया और दूसरा डिक्लेरेशन कैसे हुआ.
एक ग्लोबल गुड जब उसके लिए काम करते हैं और अपने निजी कोई इफ्स एंड बट्स नहीं होते हैं तो आप दुनिया को ऑन बोर्ड ले सकते हैं. और मेरी कोशिश ये थी कि मुझे बताइए भाई आखिरकार ये जी एट और जी ट्वेंटी पैदा कैसे हुआ. जिन मुद्दों को लेकर के पैदा हुआ तो उस मुद्दों से हटना नहीं चाहिए. और उसमें सब मेरे से कन्विंस हुए, सब लोग कन्विंस हुए. कुछ लोगों से मुझे व्यक्तिगत बातचीत करने की जरूरत थी, मैंने वो भी किया. कुछ शब्दों के किसी के आग्रह रहते थे, उनको मैंने समझाने का प्रयास किया. दूसरा मेरा इरादा था कि मैं लास्ट डे लास्ट सेशन में नहीं करूंगा, मैं इसको इतना जल्दी करूंगा कि लोग सरप्राइज कर जाएंगे. और इसलिए मैंने दूसरे ही दिन पहले ही सत्र में डिक्लेरेशन वाला काम पूरा कर दिया. तो जो नेगेटिव अनुमानों के आधार पर सारा जी ट्वेंटी घसीटने की कोशिश होती थी, मैं इसको किसी भी हालत में चौंका देना चाहता था.
हम्म
तो that was my strategy और वो स्ट्रेटजी सफल हुई और मुझे खुशी है.
हम्म हम्म
जहां तक दुनिया के उन उन देशों को क्यों लाए साथ, कैसे लाए, देखिए सिल्क रूट की चर्चा हम बहुत समय से सुनते आए हैं. सिल्क रूट किसने बनाया, कैसे बना, कोई हिस्ट्री अवेलेबल नहीं है.
हम्म
तो सिल्क रूट चल पड़ा और यानी इवॉल्व हुआ धीरे धीरे. हम लोगों ने ये जो I M E C की दिशा में हम गए हैं,
हम्म
ये बहुत बड़ा गेम चेंजर बनने वाला है और आने वाले हजारों साल उसका इम्पैक्ट है. जैसा सिल्क रूट का इम्पैक्ट हजारों साल रहा, वैसा इसको इम्पैक्ट रहने वाला है. और उसमें मैं सबको विश्वास हुआ कि भाई हाँ ये तरीका है. उसमें गल्फ कंट्रीज का भी पॉजिटिव और प्रोएक्टिव रोल था. भारत ने एक अच्छी भूमिका निभाने का भारत को अवसर मिला. यू एस, यूरोप हमारे साथ थे और सबको लगा कि एक कॉन्क्रीट पॉजिटिव आउटकम निकलेगा, तो हम उसको लेकर के मिलते थे. तो उसमें स्वाभाविक था कि सऊदी, किंग और
प्रेसिडेंट बाइडन।
प्रेसिडेंट बाइडन, और दोनों के साथ मेरी अच्छी मित्रता है, तो मैं किसी का भी हाथ भी पकड़ सकता हूँ, किसी की बात भी कर सकता हूँ।
इसमें पर्सनालिटी पॉलिटिक्स भी आता है ना, क्योंकि देखिए आप कि अगर हम विदेश नीति की बात करें तो खाड़ी के साथ जो हमारे रिश्ते बेहतर हुए हैं उसके लिए बहुत से लोग कहते हैं कि it is because of your personal intervention, आपको सम्मान भी दिया गया था वहाँ पर। तो चाहे ईस्ट एशिया हो या वेस्ट एशिया हो, इसमें पर्सनालिटी पॉलिटिक्स कहाँ तक इम्पोर्टेंट है कि आप उनके जो राष्ट्रपति हैं या प्रधानमंत्री हैं उनके साथ आपका वाइबिंग होता है, आप उनके साथ बातचीत करते हैं और वो फिल्टर डाउन होता है, फिर कहाँ तक इसमें पर्सनालिटी पॉलिटिक्स भी है?
मैं समझता हूँ कि इसके अलग अलग व्यू हो सकते हैं और सब सही हो सकते हैं। एक मत स्ट्रांग है कि पर्सनालिटी कल्ट या पर्सनल रिलेशन ये बहुत ज़्यादा इन चीज़ों में नहीं डाले थे। एक मत है, स्ट्रांग मत है। मुझे लगता है कि हमारी डिप्लोमेसी अगर प्रोटोकॉल में फंसी रहेगी तो हम परफॉर्म नहीं कर पाएंगे। डिप्लोमेसी की ताकत भी इनफॉर्मल में भी है, प्रोटोकॉल में ही ऐसा नहीं है। प्रोटोकॉल में ज़्यादा पोजीशनिंग होता है, पहले कौन आएगा, पहले कौन हाथ मिलाएगा वगैरह, उसी में समय जाता है। तो मैंने शुरू से देखा कि भाई जैसे मेरी शपथ हुआ था, बड़ा इंटरेस्टिंग है, मैंने तय किया कि मैं सार्क देशों को, हाँ दो हज़ार पहला पहली बार मैं प्रधानमंत्री, सार्क देशों को बनाने का मेरे मन में विचार आया।
दो हज़ार चौदह की शपथ में, पहली बार,
और उसके पीछे कारण ये था क्योंकि मेरा चुनाव प्रचार में मुझ पर आरोप एक ही था कि ये modi तो एक राज्य से आया है, ये देश की राजनीति क्या समझेगा, विदेश नीति क्या समझेगा, ये तो डुबो देगा। ये चुनाव प्रचार का मेरा खिलाफ के जो मुद्दे थे उसमें एक बड़ा महत्वपूर्ण मुद्दा था, सब लोग मेरी मजाक उड़ाते थे। तो मुझे लगा इनको एक ही एक्शन से मुझे जवाब दे देना चाहिए, बोलने की जरूरत नहीं है।
पहले दिन से।
तो मैंने शपथ समारोह में सार्क देशों को बुलाया। उसके पहले मैंने बैक चैनल से उन सबसे सहमति ले ली थी, ऐसा तो नहीं हो सकता कि कोई, और सब लोग आए। मेरा शपथ हुआ, फॉरेन मिनिस्टर अभी तो हमारा बना भी नहीं था, और मैं इन सारी चीजों से बिल्कुल नया था, बिल्कुल अनभिज्ञ था, लेकिन बायलेटरल सबके साथ होना था। जब हम लोग हैदराबाद हाउस में गए तो मुझे समझाया सब प्रोटोकॉल वालों के सब ऐसा होगा, वो आएंगे, आप ऐसा कहेंगे सर।
जब समय हुआ आना शुरू, मैंने कहा ऐसा करो मैं बाहर जाता हूँ उनको लेने के लिए. तो सारी सिस्टम हिल गई थी कि यार अपने प्रधानमंत्री गेट पर जाएंगे. सारी मेरी एम ई ए की प्रोटोकॉल की जो दुनिया थी ना, उसके लिए वो पहला ही दिन बड़ा गजब होता और मेरे लिए वो एक एक्शन सारे मेरे दरवाजे खोल दिए थे. और इसलिए मैं प्रोटोकॉल में बंधने के बजाय परफॉर्मेंस पर फोकस करके डिप्लोमेसी के लेवल को शिफ्ट करने का प्रयास किया हूं और उसमें मुझे सफलता मिली है.
President Obama, President Biden, President Trump, इन तीनों के साथ आपने काम किया हुआ है और U S India U S relations एक अपवर्ड ट्रैजेक्टरी पे हैं, लेकिन बहुत से मुल्क हैं जो भारत की अपवर्ड ट्रैजेक्टरी से परेशान होते हैं. ये it is understood कि ये है, जैसे कि चाइना, क्योंकि वो दे यूज टू थिंक कि ग्रुप ऑफ टू होगा, एक एक तरफ चाइना, एक तरफ अमेरिका, मतलब दो पावर सेंटर्स होंगे. तो एक, मैं सिर्फ उदाहरण के लिए चाइना दे रही हूँ, लेकिन हमारे इर्द गिर्द जो मुल्क हैं वो भी थोड़े असमंजस में है कि ये भारत की ट्रैजेक्टरी इतनी ऊपर इतनी जल्दी जा रही है, क्या हम अपने नेबरहुड को अपने सक्सेस स्टोरी का हिस्सा नहीं बना सकते?
अच्छा सवाल आपने पूछा. हमारी डे वन से पॉलिसी है, एक नेबर फर्स्ट, दूसरा एक्ट ईस्ट. तो जो हमारे ईस्टर्न पार्ट के जो हमारे आसियान कंट्री के देश हैं उसमें हमने एक्ट ईस्ट पॉलिसी लिया है, यहाँ नेबरहुड फर्स्ट. तो ये हमारा डे वन से हमारे देश की भी पॉलिसी है और हमारी भी पॉलिसी है. पहले लुक ईस्ट था, मैंने आकर के उसको एक्ट ईस्ट कहा.
हम्म।
लेकिन इसमें दूसरा, आज दुनिया के सैकड़ों मील दूर भी कोई देश है, उनको लगता है कि भारत की प्रगति में हमारा कोई बेनिफिट है, तो पड़ोसी क्यों नहीं देखेगा. आज पड़ोसी सबसे ज़्यादा खुश हैं क्योंकि भारत उनके सबसे, अब जैसे कोविड के कालखंड में कोई पड़ोसी देश ऐसा नहीं है कि जिसकी हमने मदद नहीं की हो. नेचुरल कैलेमिटी, कोई ऐसा देश नहीं है जिस, अब जब नेपाल में भूकंप आया, फर्स्ट रिस्पॉन्डर हम थे. श्रीलंका में बहुत बड़ा क्राइसिस आया, उस क्राइसिस के समय सबसे ज़्यादा उनको मुसीबत में से बाहर निकालने का कोई काम किया है तो हिंदुस्तान ने किया, और पब्लिकली वो रिकॉग्नाइज करते इसको, कहते हैं. और इसलिए मैं तो दूसरा अनुभव कर रहा हूँ. वो, वो हमसे बहुत अपेक्षाएं करते हैं और पॉजिटिव अर्थ में मैं कहता हूँ, अच्छे रूप में देखते हैं. और भारत ने भी कहा है कि भाई हम हमारे सभी देशों को, पड़ोसियों को शक्तिशाली और समृद्ध देखना चाहते हैं.
आपने दोस्ती का हाथ बढ़ाया था दो हज़ार चौदह से ही पाकिस्तान, चाइना के साथ भी ऐसे किया था, लेकिन जब आप सक्सेस स्टोरी या अपने नेबरहुड फर्स्ट की बात करते हैं तो पाकिस्तान, चाइना, मालदीव्स ये भी आते हैं और यहाँ पर कटाक्ष है अगर आप बात करें तो इसके लिए सुधार की।
उसमें उसमें उनकी अंदरूनी राजनीति महत्वपूर्ण है.
हम्म
भारत और उन देशों का संबंधों से ज़्यादा उनका इंटरनल पॉलिटिक्स के लिए कुछ चीज़ें ज़रूरी है.
जी। अब विदेशी मीडिया जो है वो हमेशा कहती है कि Modi is the most popular prime minister in India, वो इस बारे में कोई दो राय नहीं है, लेकिन ये भी कहती है a strong Modi means democracy start sliding, मतलब लोकतंत्र के लिए खतरा है अगर modi जी और स्ट्रांग हो जाएंगे। लेकिन भारत में कुछ और ही है, वो वही रेटिंग्स, वही एजेंसीज कहते हैं कि लोग जो हैं वो खुश हैं कि modi जी अगर स्ट्रांग हो जाएं, तो उन्हीं के रेटिंग्स ये कहते हैं। आप इस बारे में क्या कहेंगे?
पहली बात है कि उनकी टर्मिनोलॉजी क्या है और उनके इस कंक्लूजन पर आने का आधार क्या है, ये अपने आप में एक रिसर्च का विषय है. लेकिन मैं ये समझ नहीं पाता हूं कि जिस देश में छह लाख पंचायतें चुने हुए लोगों से चलती हो, दुनिया में कोई देश ऐसा है कि जहां छह लाख पंचायतें और नियमित रूप से चुनाव जहां होते हैं, इतने राज्य, अनेक पार्टियों की सरकारें, हमारे देश में शायद ही कोई ऐसी पॉलिटिकल पार्टी होगी जो कहीं सत्ता में ना हो. तो ये सब होने के बावजूद अगर ये कहना कि सर्वसत्ताधीश कोई बन रहा है, तो ये तो मुझे लगता है उनको जानकारियों का अभाव है. हिंदू. दूसरा, अगर modi सर्वसत्ताधीश के रूप में रहता तो जी ट्वेंटी में मेरे अगल बगल में ही कर रहा है. मैंने तो राज्यों के पास, क्योंकि डेमोक्रेटिक कैरेक्टर है ये हमारा.
modi जी, एक
मैं मदर ऑफ डेमोक्रेसी इसकी दुनिया में गूंज कर रहा हूं, तो उनको क्वेश्चन हो रहा है क्योंकि वो अभी भी स्वीकारने को तैयार नहीं कि भारत मदर ऑफ डेमोक्रेसी है.
हाँ अ, एक सवाल था, यूक्रेन में जब युद्ध चल रहा था तो भारत के जो वहाँ पर छात्र थे उन्हें सुरक्षित रूप से वापस भारत लाया गया। ये एक एक दिल हिलाने वाला किस्सा था। इसमें आपने हॉस्टिलिटीज रोकने के लिए पर्सनल हस्तक्षेप हस्तक्षेप किया था, पर्सनल इंटरवेंशन किया था, ये सुनने में आया है, तो इसके बारे में कुछ बताएंगे?
देखिए, यूक्रेन की चर्चा जरा ज़्यादा हुई इसलिए आप, लेकिन मैं चौदह से लेकर ऐसी कई घटनाएं हैं अगर आपने एक सुषमा स्वराज जी का एक इंटरव्यू है, आप देखिए कि कैसे यमन में से हमने हिंदुस्तान के लोगों को लाए और सऊदी किंग के साथ मैंने बात कर करके उनसे कहा भाई मुझे वहाँ यमन से लोगों को लाना है, तो आपका बॉम्बार्डिंग चल रहा है, हम कर नहीं पा रहे हैं, मुझे कैसे मदद करेंगे?
हम्म
तो उन्होंने कहा कुछ समय दीजिए मुझे। और सुषमा जी ने अपने इंटरव्यू में सारी चीज़ें कही हुई है। भारत की रिक्वेस्ट पर एक पीरियड रहता था जिस पीरियड में बॉम्बार्डिंग नहीं होता था और उस समय हम हवाई जहाज में हमारे लोगों को निकालते। यमन से करीब पाँच हज़ार लोगों को हम लाए थे। उसी प्रकार से यूक्रेन में, मेरा यूक्रेन से भी इतना ही घनिष्ठ नेता है, मेरा रशिया से भी इतना ही घनिष्ठ नेता नाता रहा है। दोनों राष्ट्रपति के साथ मैं बहुत मित्रतापूर्ण मेरा रहा है।
हम्म
मैं पब्लिकली राष्ट्रपति पुतिन को कह सकता हूँ कि युद्ध का समय नहीं है। मैं यूक्रेन को भी कह सकता हूँ पब्लिकली कि बातचीत के रास्ते पर ही जाना चाहिए
हम्म
और इसके कारण मेरी क्रेडिबिलिटी है। और जब मैंने कहा भाई भारत के इतने लोग, हमारे नौजवान फंसे हुए हैं और मुझे आपकी मदद चाहिए और मैं आप क्या व्यवस्था कर सकता हूँ, फिर मैंने बताया मैंने इतनी इतनी व्यवस्था की है, आप इतना मेरी मदद कीजिए। उन्होंने मदद की और भारत के तिरंगे की ताकत इतनी थी कि विदेशी व्यक्ति की भी भारत का तिरंगा हाथ में रखता था तो उसके लिए जगह मिल जाती थी।
हम्म
तो मेरा तिरंगा ही मेरी गारंटी बन गया था।
modi जी, मैं डोमेस्टिक पॉलिटिक्स पे वापस आती हूँ। एक सवाल है इलेक्टोरल बॉन्ड्स के बारे में। राहुल गांधी जो हैं वो आ, हर भाषण में कहते हैं और विपक्ष के नेता भी कहते हैं कि इसमें धांधली हुई है। आ, आपकी पार्टी के लोग भी कहते हैं कि अगर गलती है, अगर इसमें कोई आ, आ, गुंजाइश है इसके सुधार में तो वो कर सकते हैं। आ, क्या ये आ, गलत फैसला था इलेक्टोरल बॉन्ड्स का?
पहली बात है कि हमारे देश में लंबे अरसे से चर्चा चली है कि चुनावों में काला धन ये बहुत बड़ा खतरनाक खेल हो रहा है। देश के चुनावों को काले धन से मुक्ति मिले इसके लिए कुछ करना चाहिए। चर्चा लंबे समय से चल रही है। चुनाव में खर्च तो होता ही होता है, कोई इनकार नहीं कर सकता है। मेरी पार्टी भी करती है, सब पार्टियां करती हैं, कैंडिडेट भी करते हैं और पैसे लोगों से लेने पड़ते हैं, सब पार्टियां लेती हैं। मैं चाहता था कि हम कुछ कोशिश करें कि इस काले धन से हमारे चुनाव को कैसे मुक्ति मिले, ट्रांसपेरेंसी कैसे आए। एक प्रामाणिक पवित्र विचार मेरे मन में था।
रास्ते खोज रहे थे, एक छोटा सा रास्ता मिला, वही पूर्ण है वैसा हमने उस समय भी क्लेम नहीं किया था. पार्लियामेंट में डिबेट में सबने उसको सराहा भी था. आज जो लोग उलट पुलट बोल रहे हैं उन्होंने सराहा था, पार्लियामेंट डिबेट देख लीजिए. हमने कैसे कैसे काम किया, जैसे हजार और दो हजार के नोट खत्म कर दिए. चुनाव में वही बड़े बड़े मात्रा में ट्रैवलिंग करते हैं, क्यों कि ये काला धन खत्म हो. हमने सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि बीस हजार रुपये तक पॉलिटिकल पार्टियां कैश ले सकती हैं. मैंने कानून बनाकर, नियम बना करके बीस हजार को ढाई हजार कर दिया. क्यों? क्योंकि मैं नहीं चाहता था कि ये कैश वाला कारोबार चले. फिर मैंने कहा है कि इलेक्ट्रल बॉन्ड कि जो पार्टी अपना सीक्रेसी मेंटेन करना चाहती है, होता था क्या, जैसे हम पहले बीजेपी में चेक से पैसा लेंगे ये तय किया, तो सब व्यापारी लोग हमें आकर के कहें साहब हम चेक से दे ही नहीं सकते. हमने कहा क्यों नहीं दे सकते? बोले हम चेक से देंगे तो हमें लिखना पड़ेगा, हम लिखेंगे तो जो सरकार है वो देखेगी कि ये विपक्ष को इतना पैसा दिया, तो हमें तो वो परेशान करेंगे. तो बोले हम तो पैसे देने के लिए तैयार हैं लेकिन चेक से नहीं देंगे. तो मुझे याद है हमारे नब्बे के दशक में जो चुनाव में हमको बड़ी दिक्कत आई थी, पैसे नहीं थे हमारे पास, और हम नियम लगा के बैठे थे कि हम चेक से लेंगे. देने वाले देने को तैयार थे, चेक से देने की उनकी हिम्मत नहीं थी. तो ये सारी चीज़ों का मुझे पता था. तो मैंने कहा भाई, तो हमने कहा भाई ऐसा है, अब देखिए इलेक्टोरल बॉन्ड न होते तो किस व्यवस्था में ताकत है वो ढूंढ के निकालते कि पैसा कहां से आया और कहां गया. ये तो इलेक्टोरल बॉन्ड की सक्सेस स्टोरी है कि इलेक्टोरल बॉन्ड थे तो आपको ट्रेल मिल रहा है मनी का कि किस कंपनी ने दिया, कैसे दिया, कहां दिया. अब उसमें अच्छा हुआ बुरा हुआ वो विवाद का विषय हो सकता है, इसकी चर्चा हो. मुझे जो चिंता है वो मैं ये कभी नहीं कहता हूं निर्णय में कोई कमी नहीं होती है, निर्णय तो चर्चा कर सीखते हैं, सुधारते हैं, इसमें भी सुधार के लिए बहुत संभावना है. लेकिन आज हम पूरी तरह काले धन की तरफ देश को धकेल दिया है और इसलिए मैं कहता हूं सब लोग पछताएंगे, जब बात में ईमानदारी से सोचेंगे सब लोग पछताएंगे. अब देखिए इलेक्टोरल बॉन्ड का भी विशेषता देखिए कैसा झूठ चल रहा है. कुल देश में तीन हजार कंपनियों ने इलेक्टोरल बॉन्ड दिए हैं.
उसमें तीन हजार में छब्बीस कंपनियां ऐसी हैं जिन पर कार्रवाई हुई है. ये कहते हैं ना ईडी वीडी टिकना फलाना, तीन हजार डोनर है, उसमें सिर्फ छब्बीस, और उनमें से सोलह कंपनियां ऐसी थी, छापा जब लगा उस समय बॉन्ड खरीदा. कोई जोड़ सकता है इसको? अगर बॉन्ड खरीदा, लोग ये जोड़ रहे हैं, उसकी विशेषता यह है कि ये जो सोलह कंपनियों ने बॉन्ड खरीदा उसमें से सैंतीस पैसा अमाउंट बीजेपी को डोनेशन में मिली, सैंतीस, तिरसठ परसेंट बीजेपी के विरोधी पार्टियों को मिली।
अगर पूरे जोड़े जाएं तो। हाँ,
मैं ये सोलह कंपनी जिसका ईडी सीबीआई कोई ना कोई उस समय एक्शन भी हुआ और बॉन्ड भी निकला, सैंतीस परसेंट अमाउंट बीजेपी ने, तिरसठ ऑपोजिशन को.
हम्म
क्या ईडी रेड करे और ऑपोजिशन को डोनेशन देने का कार्यक्रम वर्क करे? क्या बीजेपी ऐसा करेगी? इसका मतलब कि तिरसठ परसेंट पैसा विपक्ष के पास जाए और आप आरोप हम पर लगाएं, लेकिन उनको गोलमोल बोलना है और भाग जाना है।
हम ट्रांसपेरेंसी की बात करते हैं तो विपक्ष कहता है कि ईडी, सीबीआई, IT सारे के सारे इदारे जो हैं, इलेक्शन कमीशन को भी जोड़ते हैं वो, कि सारे इदारों पर बीजेपी हावी है और लेवल प्लेइंग फील्ड है ही नहीं।
<laughs>
मतलब they already making the ground कि इलेक्शन जो है वो फेयर नहीं हो सकता।
इसमें एक भी कानून मेरी सरकार ने नहीं बनाया, चाहे ईडी हो, सीबीआई हो, चाहे इलेक्शन कमीशन। ऊपर से हमने तो इलेक्शन कमीशन में सुधार किए हैं. आज इलेक्शन कमीशन बनता है तो ऑपोजिशन भी उसमें होता है. पहले तो प्रधानमंत्री एक फाइल पे साइन करके इलेक्शन कमीशन बना देता था, और जो उनके परिवार के साथ निकट जुड़े थे ऐसे ऐसे लोग इलेक्शन कमीशन बने, कमिश्नर बने थे. ऐसे लोग इलेक्शन कमिश्नर बने थे जो वहां से निकलने के बाद राज्यसभा के मेंबर बने, उनकी सरकार के मिनिस्टर बने. ऐसे इलेक्शन कमिश्नर बने थे जो कांग्रेस के बाद में कैंडिडेट बने. और इसलिए हम उस लेवल पे प्ले नहीं कर सकते, तो हमारा लेवल प्ले फील्ड हो ही नहीं सकता, हम ऐसे बन ही नहीं सकते. हम अच्छे रास्ते पर जाना चाहते हैं, हम उस रास्ते पर जाना नहीं चाहते. दूसरी बात है, आखिर ईडी सीबीआई कैसे बनी? ईडी वगैरह का आप देखेंगे या इलेक्शन कमीशन अपने एक कहावत है, नाच न जाने आंगन टेढ़ा.
और इसलिए कभी ई वी एम का बहाना निकालेंगे, कभी मूलतः पराजय के लिए वो कुछ रीजनिंग अभी से सेट करने में लगे हैं ताकि पराजय उनके खाते में न चढ़ जाए.
वो कह रहे हैं लड़े कैसे आप, या तो ऑपोजिशन लीडर्स को जेल में डाल रहे हैं या फिर अगर वो आपकी पार्टी में आ गए तो सारे पाप धुल गए।
कितने ऑपोजिशन लीडर जेल में हैं
हम्म
कोई मुझे बताए? और क्या यही ऑपोजिशन लीडर उनके सरकार चलाते थे?
या जेल का डर है।
हाँ, डर तो पाप का होता है जी, ईमानदार को क्या डर होता है? मेरे यहां भी तो उन्होंने मेरे होम होम मिनिस्टर सब सबको सबको जेल में डाल दिया था. दूसरा, ई डी की बात करते हैं.
आप गुजरात के बारे में कह रहे हैं जब आप मुख्यमंत्री।
हाँ, मैं मुख्यमंत्री था. अच्छा, जो ई डी की बात करते हैं, ई डी ने जितने केसेस किए ना, उसमें से सिर्फ, देश को समझना, सिर्फ तीन परसेंट ही पॉलिटिकल लोग इन्वॉल्व है जिन पर एक केस हुए हैं. सत्तानवे परसेंट जिनका राजनीति से कोई लेना देना नहीं, ऐसे लोगों है को हुआ है जो कोई ड्रग माफिया है, कुछ अफसर हैं जो करप्शन करते हैं, कुछ अफसर हैं जो बेनामी संपत्ति बना के बैठे हुए हैं. सत्तानवे परसेंट केस उन पर हुए हैं, जेलों में वो लोग गए हैं.
हम्म
अच्छा, मजा देखिए, ई डी एक स्वतंत्र संस्था को काम कर देना चाहिए, नहीं करने देना चाहिए? बनाई क्यों भाई? दो हज़ार चौदह से पहले ये संपत्ति अटैच करने का ई डी को अधिकार है. दो हज़ार चौदह से पहले उन्होंने सिर्फ पांच हजार करोड़ रुपए की संपत्ति अटैच की. कौन रोकता था ई डी को भाई, और किसके लाभ में कहता? मेरे कालखंड में गलत काम करने वालों की एक लाख करोड़ रुपए की संपत्ति अटैच हुई है. क्या ये देश की जनता का पैसा नहीं है? दूसरा आंकड़ा तो आप और हैरान हो जाओगे. दो हज़ार चौदह पहले इसी ई डी ने देश में से चौंतीस लाख रुपए, चौंतीस लाख रुपया कैश जब्त किया था. मतलब कि स्कूल बैग में आ जाए इतना पैसा, स्कूल बैग में आ जाए. पिछले दस साल में हमने दो हज़ार दो सौ करोड़ रुपया कैश जब्त किया है, बाईस सौ करोड़ रुपया कैश जब्त किया है. कहां चौंतीस लाख, कहां बाईस सौ करोड़. चौंतीस लाख रुपया एक बैग में आ जाता है, बाईस सौ करोड़ रुपया शिफ्ट करना है तो वो हाथी का छोटा सा ट्रक आता है ना, सत्तर ट्रक लगेंगे तब जाकर के इतना रुपया, इतना रुपया हमने ई डी ने हमारे यहाँ हमारे कार्यक्रम में। इसका मतलब यह है कि ई डी सही काम कर रही है, कैश पकड़ा है, लोग पकड़े नहीं, कैश भी पकड़ा है. और मेरा ये कमिटमेंट है जी, मैं ये कन्विंस हूं कि भ्रष्टाचार ने देश को तबाह करके रखा है. हमें देश में से भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ाई लड़नी चाहिए, पूरी ताकत से लड़नी चाहिए और ये मेरा व्यक्तिगत रूप से मेरा ये कन्विक्शन बना हुआ है.
एक आ, सवाल आ, आर्थिक इशू पर है कि आ, जब elon musk भारत आने वाले हैं और वो जब आपसे अमेरिका में मिले थे तो वो आप उन्होंने कहा था वो आपके प्रशंसक हैं, is a fan of yours. क्या हम भारत में टेस्ला कार, स्टारलिंक ये सब देखेंगे? और इससे जुड़ा एक सवाल था कि क्या इस जब ऐसे कंपनीज भारत में आएंगे तो क्या नौकरियां बढ़ेंगी? क्योंकि बहुत से लोग चाहते हैं कि, और थोड़ा भय भी है कि जब ये इंटरनेशनल कंपनीज भारत आएंगी तो क्या भारत में नौकरियां होंगी नहीं होंगी, इन दोनों पर पूछना चाहती हूँ मैं।
देखिए, पहली बात है, elon musk modi के प्रशंसक है, वो अपनी जगह पे है, मूलतः वो भारत के प्रशंसक है. और मैं अभी उनको मिला ऐसा नहीं, मैं दो हज़ार पंद्रह में उनकी फैक्ट्री देखने गया था, वो कहीं बाहर थे, तो स्पेशली अपने सारे कार्यक्रम कैंसिल करके वो वापस आए, मुझे सब चीज़ें खुद ने अपनी फैक्ट्री में दिखाई और उनका विजन क्या है वो मैं उनसे समझा. मैं अभी गया तो दोबारा भी उनसे मिला था और अभी वो भारत आने वाले भी हैं. देखिए, भारत में पिछले दस साल में दुनिया भर से हर क्षेत्र में पूंजी निवेश हो रहा है. अब हमारा E V market, electric vehicle का मार्केट कितना बड़ा बना है, आपको जानकर के हैरानी होगी कि कितना बदलाव आया है, लोग पकड़ नहीं पाते. दो हज़ार चौदह पंद्रह में हमारे देश में दो हज़ार इलेक्ट्रिक व्हीकल थे, दो हज़ार बिके थे. चौदह पंद्रह में दो हज़ार इलेक्ट्रिक व्हीकल बिके थे. दो हज़ार तेईस चौबीस में बारह लाख इलेक्ट्रिक व्हीकल बिके हैं. कहा दो हज़ार और कहा बारह लाख. इसका मतलब इतना बड़ा चार्जिंग स्टेशन का नेटवर्क बना है, पर्यावरण को बहुत बड़ी मदद मिली है, यानी एक प्रकार से. और उसको लेकर के हमने आपको एक पॉलिसी का रूप दिया है. हमने दुनिया को कहा कि भाई भारत बहुत तेजी से ई वी पे जा रहा है, मैन्युफैक्चरिंग करना चाहते वो आना चाहे आइए. इतना ही नहीं, हम मैं चाहता हूं हिंदुस्तान में निवेश आना चाहिए, क्योंकि भारत में वो चीज़ें जिसमें भले पैसा किसी का भी लगा हो, पसीना मेरे देश का लगना चाहिए, उसके अंदर सुगंध मेरे देश की मिट्टी की आनी चाहिए, ताकि मेरे देश के नौजवानों को रोजगार मिले। और मैं उसके लिए, आप देखिए गूगल उसका बड़ा काम यहाँ कर रहा है, सैमसंग यहाँ पर आया, एप्पल बहुत बड़ी मात्रा में यहाँ पर आया, हमारे यहाँ बड़ोदरा के अंदर एयरक्राफ्ट मैन्युफैक्चरिंग के लिए काम शुरू हुआ, सेमीकंडक्टर के लिए अभी तो ताइवान के एक लीडर का बड़ा अच्छा बयान भी आया। यानी हम हर क्षेत्र में चाहते हैं लोग टेक्नोलॉजी ट्रांसफर करें, हम चाहते हैं लोग पूंजी निवेश करें, हम चाहते हैं हमारे देश के नौजवानों को रोजगार मिले।
जी।
मैं ये अब मुझे मंजूर नहीं है कि मेरा देश के गेहूं बाहर जाए और ब्रेड मैं बाहर से लूं, मैं ऐसा नहीं चलाऊंगा। जो भी करूंगा मेरे देश में करूंगा, मेरे देश के नौजवानों के लिए करूंगा। और मैं इसके लिए नीतियां भी बनाता हूं, हिम्मत के साथ बनाता हूं, और लोग आ भी रहे हैं, भरोसा कर रहे हैं।
प्रधानमंत्री जी, अंत में दो सवाल पूछना चाहूँगी. एक तो फर्स्ट टाइम वोटर्स, पहले बार जो मतदान करने वाले हैं, उनके लिए आपका क्या संदेश है? और दूसरा, जो ईमानदार मध्यम वर्गीय करदाता है, honest middle class tax payer, millions are there, तो उनके लिए वो क्या उम्मीद कर सकते हैं modi थ्री पॉइंट ओ?
देखिए, मैं जो विकसित भारत की बात करता हूं उसके साथ साइमल्टेनियस किसका भविष्य जुड़ा हुआ है। जो आज बीस साल का, बाईस साल का है, वो ट्वेंटी फोर्टी सेवन में उसकी पूर्ण जिंदगी का एक कालखंड है एक प्रकार से, तब वो चालीस पैंतालीस पचास का होगा। मतलब ये भारत के विकसित भारत बनने की प्रक्रिया और उसकी जिंदगी की प्रक्रिया दोनों साथ है। गोल्डन अपॉर्चुनिटी है उसके साथ। ये सबसे ज्यादा बेनिफिशियरी आज का जो फर्स्ट टाइम वोटर है वो ट्वेंटी फोर्टी सेवन का सबसे बड़ा बेनिफिशियरी बनने वाला है। ये बात मैं उसको समझा रहा हूं कि भाई मैं तेरा भविष्य बना रहा हूं, तुम मेरे साथ जुड़ जाओ, और मैं क्या मानता हूं कि वो जुड़ेगा। दूसरा, फर्स्ट टाइम वोटर जो है वो परंपरागत चीजों से बाहर आना चाहता है। अब आप देखिए विपक्ष का घोषणा पत्र पूरी तरह इकोनॉमी को फेल करने वाला घोषणा पत्र है। एक प्रकार से विपक्ष का घोषणा पत्र देश के जो फर्स्ट टाइम वोटर है या पिछले जिनकी उम्र पच्चीस से कम है, उनके भविष्य को रौंदने वाला उनका मैनिफेस्टो के इकोनॉमिक प्रोग्राम है।
वो तो खटाखट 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 पैसे देने वाला।
मैं उनको क्या करना है पूरा अगर एनालिसिस करोगे तो सबसे बड़ा नुकसान ये जो देश के पच्चीस साल की उम्र से कम उम्र वाले लोग हैं उनके भविष्य को रौंदने वाला एक उनका इकोनॉमिक प्रोग्राम है जी, बर्बाद हो जाएगा। मुझे उनकी जिंदगी बनानी है, मैं देश में इनोवेशन को बल देना चाहता हूँ. देखिए, दे, देश में जो पैटेंट इन दिनों रजिस्ट्री हुई, हिस्टोरिकल रिकॉर्ड है पैटेंट के. तो यंग जनरेशन को लगता है हाँ हमारी जिंदगी बढ़ रही है. आज डेटा मेरे देश का इतना सस्ता है, मैं जानता हूं मेरे देश को आर्थिक रूप से नुकसान हो रहा है, लेकिन सस्ता डेटा का परिणाम है कि मैं देश में डिजिटल रिवॉल्यूशन लाने में मेरे नौजवानों को मैंने ताकत दी है. आज वो दुनिया, मुझे अभी गेमिंग वाले बच्चे मिले थे, वो कहते थे साहब दुनिया के देश में हम खेलने के लिए जाते हैं, वहाँ डेटा इतना महंगा है, बोले हम पचास बार सोचते हैं, हम भारत के अंदर इतना हमारे लिए अवसर है, इतना सस्ता डेटा है तो हम हिम्मत कर रहे हैं. एजुकेशन में आज डेटा सस्ता होने के कारण उसको कितनी फायदा हो रहा है जी,
लॉन्ग डिस्टेंस लर्निंग.
हाँ, हर चीज में, टेलीमेडिसिन में, ये ये जो हमने इन चीजों पर कंट्रोल करके रखा है, इसका बहुत बड़ा लाभ हो रहा है, बड़ा रिवॉल्यूशन हो रहा है.
और जो मिडिल क्लास टैक्स पेयर है उसके लिए जो
देखिए, जहां तक टैक्स पेयर है, सचमुच में टैक्स पेयर का सम्मान होना चाहिए, टैक्स पेयर का गौरव होना चाहिए. आए दिन रास्ते चलते हर टैक्स पेयर को गाली देते रहेंगे तो देश कैसे चलेगा जी? ये मैं समझ नहीं आता हूं ये किस सोच का परिणाम है. देखिए क्या बदलाव आया है, मैं टैक्स पेयर की बात करूं, पिछले दस वर्ष में I T R file करने वालों की संख्या दो गुने से अधिक हो गई. पहले चार करोड़ से भी कम लोग I T R file करते थे, आज आठ करोड़ से ज्यादा लोग I T R file कर रहे हैं. टैक्स कलेक्शन तीन गुना बढ़ोतरी हुई है. मतलब पहले जो नेट टैक्स कलेक्शन होता था वो ग्यारह लाख करोड़ रुपए होता था, आज नेट टैक्स कलेक्शन चौंतीस लाख करोड़ रुपए हो रहा है. ये क्यों हो रहा है? उसको भरोसा है कि वो जो पैसा दे रहा है ना, वो सही जगह पे उपयोग हो रहा है, विकास के काम, चोरी लूटपाट में नहीं आया, इसलिए वो विश्वास के कारण देने के लिए आगे आया है. दूसरा, सात लाख रुपए तक की इनकम पर टैक्स हमने माफ कर दिया है, जो पहले दो ढाई लाख पे अटका हुआ था. सात लाख रुपए कमाई तक कोई टैक्स नहीं देना है, फिर भी मेरे यहां टैक्स बढ़ रहा है, यानी। और इसलिए मैं मानता हूं, मैं तो हर टैक्स पेयर का हृदय से आभार व्यक्त करता हूं, क्योंकि जो मुझे सपने पूरे करने हैं उसमें टैक्स पेयर जो धन देता है उसी से होने वाला है. और मैं मानता हूं देश की प्रगति के लिए करदाताओं की संख्या बढ़नी चाहिए और करदाताओं पर बोझ कम होना चाहिए। इस मूलभूत फिलॉसफी की तरफ मैं आगे बढ़ना चाहता हूं. जैसे, और मैं तो करदाताओं से एक प्रार्थना भी करूंगा कि देश के खातिर विकसित भारत के लिए करदाता क्या कर सकता है. मैं उनको कहूंगा कि आप कम से कम तीन लोगों को जो टैक्स नहीं देते हैं उनको प्रेरित करो कि वो टैक्स देना शुरू करें. हर टैक्स पेयर सिर्फ तीन लोगों को प्रेरित करे. और और मैं उनको समझाता हूं, जब मैं गरीब का घर बनाता हूं ना, उसमें जो ईंट लगती है ना, किसी न किसी टैक्स पेयर की ईंट है वो, उसका जो पुण्य है ना, वो जो परिवार उसमें रहता है, जो पुण्य संतोष व्यक्त करता है, उसका पुण्य उस टैक्स पेयर को जाता है. किसी गरीब को मैं जब मुफ्त राशन देता हूँ, जब खाना पका करके अपने बच्चों को खिलाता है ना, तब वो कोई टैक्स पेयर सोचे कि हाश मैंने टैक्स दिया था, वो भूखा बच्चा खाना खा रहा है, उसको टैक्स देने का आनंद आएगा. और इसलिए मैं टैक्स पेयर का धन, जन कल्याण के काम, इनको कोरिलेट कर करके ही चलना चाहता हूं, ताकि देने वाले को संतोष हो कि मेरे पैसों से ये हो रहा है. ये बहुत बड़ी आवश्यकता है. और मैं बार बार कहता हूं कि ये जो गरीब के घर की थाली है ना, उसका संतोष का जो पुण्य है ना, उसका हकदार कोई है तो देश का टैक्स पेयर है.
modi ji, चुनाव के दौरान आपने वक्त निकाला और हमसे इतनी सारी बातें की, उसके लिए धन्यवाद.
बहुत बहुत धन्यवाद आपको.
एंड
और मेरे देशवासियों से यही फर्स्ट टाइम वोटर्स को मेरी अपील है कि देश के नाम वोट कीजिए. मैं उनको कोई राजनीतिक वोट के लिए नहीं कह रहा हूं, देश के नाम वोट कीजिए. खुद का आने वाला पच्चीस साल के भविष्य के लिए वोट करें, ये मैं उनसे आग्रह करूंगा. दूसरा, मैं देशवासियों का कहूंगा, मैं सभी पॉलिटिकल पार्टी के वर्कर्स को भी कहना चाहूंगा कि गर्मी बहुत है, धूप में सभी पार्टी के वर्कर दौड़ रहे हैं. मैं सभी पार्टी के वर्कर को कहूँगा, बहुत पानी पीजिए, बहुत पानी पीजिए, दौड़िए, बहुत दौड़िए, लेकिन पानी बहुत पीजिए, ताकि इस धूप में, इस गर्मी में। मतदाताओं को भी कहूँगा, कितनी ही धूप क्यों ना हो, आप मतदान अवश्य करें, हो सके तो सुबह जल्दी जल्दी मतदान कीजिए. ये लोग और लोकतंत्र के उत्सव के रूप में इस चुनाव को मनाएं, यही मेरी प्रार्थना होगी देशवासियों को.
अगली चुनाव सर्दियों में कीजिएगा और वन नेशन वन इलेक्शन वाला।
आपने सही मुद्दा उठाया, वन नेशन वन इलेक्शन हमारा एक कमिटमेंट है.
हमने पार्लियामेंट में भी बोला हुआ है, हमने कमेटी भी बनाई थी, कमेटी का रिपोर्ट भी आया है. तो वन नेशन वन इलेक्शन के संबंध में देश में बहुत लोग ऑन बोर्ड आए हैं, सभी दलों ने, बहुत लोगों ने इसमें जो कमेटी को अपना सुझाव दिए हैं, बहुत ही पॉजिटिव सुझाव आए हैं और बड़े इनोवेटिव सुझाव आए हैं और देश का बहुत बड़ा लाभ होगा अगर हम इस रिपोर्ट को लागू करवा पाते हैं तो.
जी, धन्यवाद modi जी, thank thank you.
नमस्कार जी, thank you.